नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं CBSE class twelfth compartment exam के रिजल्ट के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपको कैसे CBSE class twelfth compartment exam का रिजल्ट चेक करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी। ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आपको रिजल्ट कैसे चेक करना है। तो आपको बता दें, रिजल्ट चेक करने के लिए आपको अपने फोन या कंप्यूटर के अंदर गूगल को ओपन कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. जैसा कि अभी स्क्रीन पर लिखा हुआ है, ठीक इसी प्रकार से आपको लिखना है और सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट Education India को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे CBSE 12th compartment result 2024। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे CBSE 12th compartment result 2024 direct link. आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने रोल नंबर को फिल करना है और यहाँ पर आपको अपने स्कूल नंबर को फिल करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एडमिट कार्ड आईडी को फिल करना है। Admit card ID, school number और रोल नंबर तीनों ही जानकारियां आपको अपने एडमिट कार्ड पर देखने को मिल जाएगी। उसके बाद नीचे आपको एक कैप्चा कोड देखने को मिल रहा है, उसे यहाँ पर आपको फिल करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप थ्योरी के अंदर आपको कितने नंबर मिले हैं और प्रैक्टिकल के अंदर आपको कितने नंबर दिए गए थे वो यहाँ पर चेक कर पाएंगे। इसके साथ ही टोटल मार्क्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही आपको साइड में एक एब्रिविएशन देखने को मिलेगा। इसका क्या मतलब है यह दिखा देते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है आरटी, आरटी का मतलब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रिपीट इन थ्योरी, यानी कि थ्योरी एग्जाम एक बार फिर से देना पड़ेगा। अगर यहाँ पर पास लिखा हुआ होता, यानी कि यहाँ पर रिजल्ट के अंदर पास लिखा हुआ होता, इसका मतलब है कि कैंडिडेट पास हो गया है। लेकिन यहाँ पर एक बार फिर से कंपार्टमेंट आ चुकी है, ऐसे में एक बार फिर से अपीयर करना होगा। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने सीबीएसई 12th class के कंपार्टमेंट के रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। हमने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिखा दी है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक ऐसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।